ये दो चीज़ों के इस्तेमाल से आपके घर में जो अनचाहे मेहमान है ना, मच्छर, मक्खी, चींटियाँ, छिपकली, कॉकरोचेस इत्यादि, ये सारी चीज़ें भाग जाएँगी। बाज़ार के महँगे स्प्रे से अच्छा है आप अपने घर का खुद का ये होममेड नुस्खा अपनाइए और यकीन मानिए कि ये सारी चीज़ें छू मंतर हो जाएँगी जब आप ये स्प्रे अप्लाई करेंगे।
रोज़मर्रा
कि भाग दौड़ की लाइफ में इतना समय नहीं होता कि हम इसकी फटाफट डीप क्लीनिंग कर सकें। तो मेरा नाम है उमा रावत और स्वागत है आपका FoodzLife में।
दोस्तों आज।
मौसम चाहे बरसात का हो या फिर गर्मी सर्दी का, हर सीज़न में चींटियाँ, मच्छर, छिपकली और कॉकरोचेस का प्रकोप रहता है। ये सभी चीज़ें हमारी रोज़मर्रा की लाइफ में इतनी ज़्यादा हानिकारक है कि हम इनसे छुटकारा पाना चाहते हैं। तो आज हम आपके साथ एक ऐसा कारगर नुस्खा शेयर करने वाले हैं जिनसे ये सारे कीड़े मकोड़े दूर भाग जाएँगे आपके घर से। जैसा कि आप सभी को पता होगा, कपूर का इस्तेमाल पूजा पाठ में किया जाता है, लेकिन क्या आपको पता है कि कपूर का इस्तेमाल कीड़े मकोड़ों को भगाने के लिए भी किया जाता है? क्या आप जानते हैं कि ये सफ़ेद कलर की दिखने वाली छोटी छोटी गोलियाँ इतनी ज़्यादा कारगर हैं कि इनकी खुशबू से मच्छर और चींटियाँ दूर भाग जाते हैं। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, कपूर यानी कि कैम्फर, इनकी खुशबू से चींटियाँ दूर भाग जाती हैं। आप ट्राई कीजिएगा। इनके साथ ही हम तारपीन का तेल भी इसमें इस्तेमाल करने वाले हैं। हम एक बनाने वाले हैं स्प्रे। स्प्रे हम बनाएंगे तारपीन के तेल और कपूर के साथ। तीव्र स्मेल वाला ये तारपीन का तेल कई सारी चीज़ों में इस्तेमाल किया जाता है। तारपीन के तेल की तेज़ गंध से छिपकली और मच्छर दूर भागते हैं। तो चलिए आज हम इनसे एक स्प्रे बनाते हैं। सबसे पहला काम हम क्या करेंगे, कोई कॉटन का कपड़ा ले लीजिए, उसके अंदर हम ये कैम्फर की गोलियों को रखेंगे और इन्हें बारीक दरदरा कर लेंगे, बारीक पीस लेंगे। चूँकि हम मच्छर, मक्खी, छिपकली इत्यादि भगाने के लिए एक स्प्रे बना रहे हैं, इसके लिए आपने क्या करना है, कैम्फर को यानी कपूर को बारीक कर लेना है। अगर इसे मेल्ट करना है तो आप इसे धूप में भी रख सकते हैं, थोड़े से तेल में मिलाकर, किसी भी तेल में मिलाकर आप इसे एक दिन की धूप दिखा दें, ये मेल्ट हो जाएगी। लेकिन अभी हम तुरंत बनाकर आपको दिखाएंगे। इसके लिए हम इसमें थोड़ा सा कोई सरसों का तेल या कोई भी तेल आप इसमें ऐड कर लीजिए और इसे हल्की आंच पे, बहुत ही कम आंच पे इसे बस मेल्ट होने देना है। ध्यान रहे कि ज़्यादा तेज़ आंच पर आपको कपूर को गर्म नहीं करना है, बस तेल को थोड़ी सी हीट मिलते ही आप इस पैन को गैस की आँच से दूर कर लें और इसे प्लेटफॉर्म पर ले आएँ और इसे मेल्ट होने दें इस तरीके से चलाते हुए। अब इसे ठंडा होने देंगे। अब हम देख लेते हैं यहाँ पर हमारे पास है एक स्प्रे बॉटल। आपके पास घर पे कोई खाली बॉटल पड़ी हो वो ले लीजिए, या फिर कोई भी बीस तीस रुपए की बॉटल आती है स्प्रे बॉटल, वो ले लीजिए। इसके अंदर हम ये मिक्सचर बनाकर तैयार करेंगे जिससे छिपकली एंड ऑल सारी चीज़ें भागेंगी। तो यहाँ पर हमने कपूर को इसके अंदर ऐड कर लिया है और अब हम इसके अंदर तारपीन का तेल भी ऐड कर लेंगे। ये दो चीज़ों के इस्तेमाल से आपके घर में जो अनचाहे मेहमान है ना, मच्छर, मक्खी, चींटियाँ, छिपकली, कॉकरोचेस इत्यादि, ये सारी चीज़ें भाग जाएंगी। बाज़ार के महंगे स्प्रे से अच्छा है आप अपने घर का खुद का ये होममेड नुस्खा अपनाइए और यकीन मानिए कि ये सारी चीज़ें छू मंतर हो जाएंगी जब आप ये स्प्रे अप्लाई करेंगे। अक्सर बरसात के मौसम में लाल चींटियाँ बड़ी परेशान करती हैं, खाने में भी हो जाती हैं, किचन में हो जाती हैं या फिर घर के किसी हिस्से में। यदि ऐसा होता है तो आपने क्या करना है, सिर्फ स्प्रे करना है और पोछा मार देना है। बस सिंपल सा ये करना है आपने और चींटियाँ दूर भाग जाएंगी, कोसों दूर। यदि आपको रूम में छिपकली नजर आती है तो उस पर ये स्प्रे कीजिए। घर में अगर मक्खियाँ और मच्छर हैं तो रोज़ शाम को इसका स्प्रे कीजिए। ये मल्टीपर्पज़ स्प्रे आप ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको इससे बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे।
किचन में रोज़ रोज़ मिक्सी के इस्तेमाल से मिक्सी गंदी भी होती है। रोज़मर्रा की भागदौड़ की लाइफ में इतना समय नहीं होता कि हम इसकी फटाफट डीप क्लीनिंग कर सके। तो आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं कि कम टाइम में आप मिक्सर ग्राइंडर की डीप क्लीनिंग कैसे कर सकते हैं। तो आज हम एक सोल्यूशन बनाकर तैयार करेंगे। ये बहुत ही कारगर नुस्खा है, आप इसे ट्राई करेंगे तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। यहाँ पर एक बोल में एक बड़ा चम्मच कपड़े धुलने का साबुन ले लेंगे। इसके साथ ही हम इसमें ऐड करने वाले हैं सफ़ेद सिरका, वाइट विनेगर। ये होममेड वाइट विनेगर है, इसे हमने घर पे तैयार किया है सिर्फ दस रुपये में। अगर आप इसे बाजार से लेकर आते हैं तो साठ सत्तर रुपये की एक बॉटल आती है। यदि आप भी चाहते हैं कि आप अपना खुद का सिरका घर पे तैयार करें तो इसकी रेसिपी हमसे ले सकते हैं कमेंट सेक्शन में कमेंट करके। इससे आप अपना अचार प्रिजर्व कर सकते हैं, साथ ही साथ इसे खाने में भी शामिल किया जा सकता है। चलिए अब हम इसमें नमक मिला लेते हैं, एक बड़ा चम्मच, और साथ ही साथ गर्म पानी मिलाएंगे दो तीन चम्मच। बस तैयार है हमारा ये सोल्यूशन मिक्सी साफ़ करने के लिए। कितनी भी गंदी मिक्सी हो आप इसे बिना मेहनत के साफ़ कर सकते हैं, ज़्यादा मेहनत नहीं लगती, थोड़ा तो रब करना ही पड़ता है, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट सोल्यूशन है। तो सबसे पहला काम हम क्या करेंगे, जहाँ पर ज़्यादा गंदगी है अंदर की ओर, यहाँ पर ये सोल्यूशन डाल देंगे और उसके बाद इसे फूलने के लिए छोड़ देंगे तीन से चार मिनट के लिए। ये गंदगी को फुला देता है। गर्म पानी है, विनेगर है और सोप है, इसके साथ ही ये चीज़ें फूल जाएंगी। और तब तक हम क्या करेंगे, बाहर की मिक्सी इसके वायर के साथ सारी चीज़ें हम क्लीन कर लेंगे। बस हमने एक हाथ मारना है, थोड़ा सा सोल्यूशन डिप करना है। कोई भी स्क्रबर ले लीजिए बर्तन धुलने का, इससे आप इसे क्लीन कर सकते हैं। बस ध्यान रहे स्क्रबर बहुत ज़्यादा हार्श नहीं होना चाहिए। आप ब्रश ले लीजिए, ब्रश से आप प्लग को साफ़ कर लीजिए, इसमें भी गंदगी बैठ जाती क्योंकि हम रोज़ाना इसे छूते हैं। और इसके बाद हम इसका बाहर का पोर्शन जो है इसे क्लीन कर लेंगे किसी सॉफ्ट स्क्रबर से। बड़ी कम टाइम में, बड़ी कम मेहनत में ये बहुत ही जल्दी क्लीन हो जाएगा। आप अभी रिज़ल्ट खुद देख सकते हैं। इस तरीके से जहाँ पर ये नॉब है इसे आप ब्रश से, ब्रश की मदद से क्लीन कर सकते हैं। अंदर की ओर गंदगी छुपी रहती है जो दिखती नहीं है ऊपर की ओर, इसे आप क्लीन कर लीजिए। साथ ही साथ यहाँ पर ये देखिए, ये जो यहाँ पर स्पेस है, यहाँ पर भी आप इस ब्रश की मदद से इसे क्लीन कर सकते हैं, क्योंकि अंदर की ओर मशीनें हैं, अंदर पानी भी नहीं जाना चाहिए, इस हिसाब से आपने इसे क्लीन करना है। तो ब्रश की मदद लीजिए और इसे क्लीन कर लीजिए। अब आप देख सकते हैं अंदर की गंदगी भी फूल चुकी है किसी स्क्रबर से या फिर ब्रश, या फिर अगर गंदगी नहीं निकलती तो इस तरीके का पीलर या कोई नुकीली चीज़ ले लीजिए जो आसानी से अंदर मूव कर सके। इस तरीके से आप इसे मूव करके साफ़ कर लीजिए। ओवरऑल मिक्सी साफ़ करना बड़ा इजी है, लेकिन यहाँ पर जो बारीक वाले स्पेस है यहाँ पर कोई भी ब्रश नहीं जाता, ना ही कोई स्क्रब जाता है। तो इस तरीके से आपने स्क्रब को फंसाना है, कोई सॉफ्ट स्क्रब, उसके बाद इसे आप क्लीन कर सकते हैं। तो लीजिए हमारी मिक्सी हो चुकी है साफ़। गीले कपड़े से पहले इसे पोंछ लेंगे, उसके बाद किसी सूखे किचन टॉवल से इसे पोंछ कर सुखा लीजिए, उसके बाद इस्तेमाल कीजिए। बड़े ही कम टाइम में ये मिक्सी हमारी साफ़ हो चुकी है, डीप क्लीनिंग हुई है इसकी। हमारी मिक्सी बिल्कुल नई सी चमक उठी है। आप इस सोल्यूशन से अपनी वॉशिंग मशीन भी साफ़ कर सकते हैं।
चाय और कॉफ़ी के शौकीन तो हर घर में आपको मिल जाएंगे और अगर चाय फेवरेट है या कॉफ़ी फेवरेट है तो बार बार चाय ज़रूर बनती है घर में। और बार बार चाय के प्याले यूज़ होने के बाद इसमें कुछ ऐसे दाग लग जाते हैं जो आसानी से नहीं निकलते। जहाँ से हम चाय का प्याला पकड़ते हैं, यहाँ पर कुछ येलो दाग आपको दिख रहे होंगे। यहाँ तक या तो हमारी रोज़ाना नज़र नहीं जाती या हाथ नहीं जाते या ध्यान नहीं देते। इस तरीके से करने से हमारे चाय के प्यालों पर इस तरीके के येलो स्ट्रेन्स पड़ जाते, ज़िद्दी वाले, जो निकलते नहीं हैं आसानी से। आज हम आपको कुछ ऐसा नुस्खा देने वाले हैं जिससे चाय के प्याले के अंदर जो येलो दाग होते हैं आसानी से नहीं निकलते या बाहर की ओर ये निकाल पाएंगे आप। हमारे घरों में अमोनिया होता है। ब्लीचिंग क्रीम का इस्तेमाल तो लड़कियां और औरतें महिलाएं ज़रूर करती हैं। ब्लीचिंग क्रीम तो इस्तेमाल हो जाती है लेकिन उसका अमोनिया एक्टिवेटर बचा रह जाता है। तो आज हम इस एक्टिवेटर से चाय के कप साफ़ करने वाले हैं। बड़ा चम्मच हम ये अमोनिया एक्टिवेटर ले लेंगे और इसके बाद हम इसमें नमक ऐड कर लेंगे। एक बड़ा चम्मच नमक, अमोनिया और उसके बाद ये सर्फ। कोई भी कपड़े धुलने का आधा चम्मच सर्फ ले लीजिए, सोप ले लीजिए। उसके बाद इसमें हम विनेगर मिलाएंगे। ये होममेड विनेगर है, बहुत ही कारगर क्लीनिंग एजेंट होता है, आप इसे ज़रूर मिलाइए। उसके बाद ये सोल्यूशन हमारा रेडी है। थोड़ा सा वेटी सोल्यूशन चाहिए और उसके बाद इसे हमें ब्रश से अप्लाई करना है इन कप के जो ज़िद्दी दाग है वहाँ पर। ब्रश के साथ जैसे ही आप ये सोल्यूशन अप्लाई करते हैं, आप देख सकते हैं फ़र्क नज़र आ रहा है साफ साफ। एक साइड से येलो दाग है और एक साइड से येलो दाग निकल चुके हैं। ना ही इसे भिगाने का झंझट, ना ही ज़्यादा रब करने का झंझट, बहुत ही अच्छा एक कारगर तरीका है। आप इसे जब ट्राई करेंगे तो आप फ़र्क देखेंगे अपने बर्तनों में। अगर आपके पास कोई भी क्रॉकरी है, किसी भी तरीके की वाइट क्रॉकरी या फिर कलरफुल, आप इस तरीके से उसके ज़िद्दी दाग निकाल सकते हैं। आप फ़र्क देख सकते हैं ऊपर और नीचे में। नीचे की ओर काफ़ी ज़्यादा येलो स्ट्रेन्स हैं और ऊपर क्लीन हो चुका है। इसे भी हम निकाल लेते हैं। इस तरीके से आप अपने सारे बर्तन क्लीन कर सकते हैं। काफ़ी सारे लोगों के रिक्वेस्ट आ रही थी कि कप किस तरीके से साफ़ किए जाएँ, चाय के कप जो ज़िद्दी दाग वाले कप होते हैं। आप इस तरीके से जो प्लास्टिक मग होते हैं या फिर माइक्रोसेव मग्स होते हैं उन्हें भी क्लीन कर सकते हैं। और अगर आपके पास ब्लीचिंग क्रीम का अमोनिया एक्टिवेटर बचा हुआ नहीं है या नहीं इस्तेमाल करते आप ब्लीच क्रीम, तो आप इसके जगह पर केक या खाने में इस्तेमाल होने वाला मीठा सोडा मिला सकते हैं। उसको मिला लीजिए, उसके बाद क्लीन कीजिए, आपको सेम रिजल्ट मिलेंगे। हमारा चाय का कप बिल्कुल क्लीन हो चुका है और वाइट भी हो गया है। दोस्तों ये थे हमारे कुछ इंपॉर्टेंट किचन टिप्स। आपको इनमें से कौन सा अच्छा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और गाइज अगर आपको ये video थोड़ा सा भी अच्छा लगा है, काम का लगा है, तो इसे शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ और इसे लाइक भी कीजिए। video देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।